हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक माई यूट्यूब चैनल ओल हाउस टिप्स आपका मेरे चैनल में बहुत-बहुत स्वागत है आज हम बनाएंगे देखिए इतना प्यारा खुबसूरत सा एक पर्स देखें चलिए अब इसको कैसे बनाते हैं देखते हैं देखें आज हम बनाना स और उसमें हमें सबसे पहले चार चेन लेनी है एक दो तीन चार अब हम यहां से जाइंट करना है अब फिर हम यहां से डबल कुरेश्या बनाएंगे एक दो ती चार पाच इस सर्द्ल को हम पूरा बना लेंगे छे करके श्द्क ते अज़ी गाइव कि श्रुअब है आट आए है आजी अगे लोन पहले हमारी नेक्स ट्रोल स्टार्ट हो गये यहां पर हमें स्टार्ट करने से पहले इसमें दो त्य जहां से हमने चेंड ली है उसकी जिस्ट बराबर जहीं से हमें एक डबल क्रेशिया लेए है ठीक है अब हर चेन में से हमें डबल उक्रेशिया बनानी है देखे फ्रेंड्स यह डबल कुरेशिया करते हुए हम इसमें पूरी रोग ऐसी तियार कर लेंगे देखे फ्रेंड्स यह ड़ो कंप्लीट हो गई है यह से एक स्टीच और हम ले लेते हैं अब इसे हम यहां से जॉइंट कर देंगे यह हमारे एक राउंड तियार हो गया है अब हर राउंड में हमें एक दो तीन चेन लेकर नेक्स डबल क्रेश्य यहीं से स्टार्ट कर देनी है इस तरहां से हमें एक दो तीन डो कंप्लीट कर लेनी है दिखाती हूं मैं आपको बना हुआ एक और देखी फ्रेंड्स यह हमारी तीन रो तियार हो गई है एक दो तीन यह बीच का हमने बनाया था उसके बाद एक दो इतना बड़ा तैयार कर लीजे उसके बाद नेक्स स्टेप अब बताएंजीं यह हमारा इतना बड़ा पित थे तियार हो गया है इसमें पेच में जो बनाया था इसके बाद एक दो तीन यहां पर लाइन बनाई है अब इसके बाद हम इसमें सफ़ेद उन लगाते हैं कैसे है एक स्टिच हमने लिया इसमें इस तरह हैं इस तरह हमें पर यहां से हम एक और लेंगे और हें देखीः आगे के 2 हमने गिरा दिये अब हमारे तैने स्टिच बचे अब इन 3 को हम साथ उतार लेते हैं तो यहां एक सिंगल हैं फिर हमने एक क्या हैएं उसके बाद party नेक्सट चेन से इस लिया है देखे यह डो औरे प्रेशयए में ।िर हम यहाँ सेया को अभी हमारे तीन हो गए एक यहां से यहां लें लेते हैं अब हम इन सबको और देंगे टेमरे ज़्पोर एक च-जान लेंगे ठिर हम स्किप करेंगे ज़्यां और यहां नेक्स्ट जानगें पर देखें तीन एक और हमने दिया यहां से अभी हम तो को आगे से उतार देंगे अभी हमाई पर चार बचे हैं इन चारा को हम एक साथ उतारेंगे यहां से फिर हमने एक चेढर लिली पिर यहां हमेख स्किप करेंगे एक चेंड से स्टार्ट करेंगे इस तरह वारी कमारी पूरी रो कर के आपको दिखाती है की देखिए फ्रेंट्व सी मेरी फस्ट रो वाइट कलडर की बनकर तैयार हो गई है आप देख रहा ओंगे इसमें इस तरह से क्डिजाइन सब्वाय ओव बार ओपर उपर की साइन अब हम इसमें सेकेंड रो स्टार्ट करते हैं जहां से आमने फस्ट रोर हो की है वहीं से हम सेकंड रो स्टार्ट करेंगे चलिए लिए बताती है कि अब देख लिए अब यहां से हमें एक बार और डबल क्रेश्य बनानी है फिर आगे के दो फंदे हमें उतार देने हैं अब हमारे तीन फंदे इसमें एक बार और बनाना है अब हमारे चार फंदे होगा हम इने एक साथ ही उतार देंगे इस तरह से है फिर हम एक चेन ले लेंगे यहां फिर यहां नेक्स्ट इसमें इन दोनों की बीच में से हमें लेना है यह दो हो गए हमारे देखे यह हमारे चार फंदे हैं हमें फिर इने उतार देना है यहां हमें एक चेन ले लेंगे फिर यह नेक्स्ट इसमें से हमें लेना है तीन बार हमें इस तरह में से लेना है देखे यह चार फंदे हमारे होगे हमें फिर इसे उतार देना है यहां से फिर एक चेन अब मैं इसकी पूरी रो करके फिर आपको दिखाते हूं देखी फ्रेंट से हमारी सेकिंड रो भी तेयार हो गई है अब हम इसमें तीसरा धागल वून लगाते हैं जहां से हम जोड़ेंगे वहीं से हम इसे शुरू करेंगे देखिए चार धागे चार फंदे फिर हो गए हमारी हम चारों को एक साथ उतार देंगे फिर इसमेंगे थे देखिए उतारा फिर फिर वहीं साथ सेम प्रोसीजर है उसी तरह से हम इसे बनाते जाएंगे तेसे हमtwor शक्रती हमनें नीचे की दो लाइन है अब इन चारों को एक साथ स्किप कर देंगे फिर एक चेंड ले लेंगे फिर नेक्स्ट में से इसे तरह से हमें यह पूरी रोग कंप्लीट कर देनी है इस सब को हम उतार देते हैं यह लाइन पूरी करके भी आपको दिफाते हैं देखें लाइन च JeÃःताम लाइन यह जिडि़गादा को हम आपके लाइन भी भी मैं खरञदादार तरण वाइन फिरस साथ मार orbitsर्का स्किर Kशण खरण से किर में थे नहीं देखे फेंड्स तरह से हमें पूरी रोग बना लेते हैं फिर आगे आप बताते हैं देखे फेंड्स मेरे यह परस आधा बनकर तेयार हो गया है मैंने इसमें एक दो तीन चार पाच छे साथ रोग बनाई हैं और अव्य हमें इसके आगे कैसे बनाते हैं यहां से देख लीजिए अब मैंने जिससे इसका बूर्टम बनाया था वसे इसके तो बनावगा difference देखे कैसे बनाना है मैंने व्याइअनि-शाथित कनेक्ट कर ली है अब हम इसमें हाफ ॡबब कुरेशिया से पूरी रोव मत नाएंगे कर दो किुए भी वह तो किוש में जो खाली जुगार यहां पंदा उठाइब यहां का इसके सन्टर वाला इसका एक पंदा उठाने में हैं हम दबल कुरेश्य में इन तीनों को एक साथ ही निकाल देते हैं ये तीनों एक साथ मिल कड़ेंगे सेंटर से लूगे एक पंदर और तीनों एक साथ के यूझ है हमें ये पूरी रोय कंप्लीट करने होगा है एक हमें बीच में से लेना है जो हमने यह लिफ बनाई है इसके इस तरह से हम इसे करते हुए यह पूरी रोग कम्प्लीट कर लेंगे कि देखिए ऐसे एक बाद फिर देख लीजिए एक सेंटर में से हमने लिया फिर हम यहां लीफ के ओप लीफ के ओपर से हमने लिया यह तीनों फंदे एक साथ हम नीचे उतार देता है फिर सेंटर में से जो बीच में जाली बनी हुई वहां से और लीफ जो है इसके ऊपर से एक लीफ में एक हमें लेना है स्टीच देखी पैंट्स मैंने इसकी यह दो रो बना ली है हाफ डबल कुरेश्या की देखें यह बन चुटी है हमारी है मैंने इसको इतना बनाने के बाद यहां से और यहां से बराबर बराबर दो हिस्सों में देखें इसे अलग-ळग डिवाइट कर रखा हैgen 6-7 इधर ठोड़ी हैँ और 6 यहां पर 6 इधर और 6 यहाँ कि चार साइड से अब इसके बाद हम इसे अगला स्टेप इसका बनाते हैं देखे कैसे बनता है कि यहां से यहां तक तो हमें इसमें हाफ दबल कुरेश्य ही बनानी है कि यहां से बनानी है कि यहां तक हमें इसमें हाफ दबल कुरेश्य ही बनानी है यहां तरह में इसे निकाल देंगे कि यहां से यहां तक हमें इसमें सिर्फ चैन बनानी है यहां से कि का जा देंगें से यहां से निक्सा कुरा तोा तेंग आड़ ठाट पंद्रा हमने यहां पर चेन बना ली है फिर यह वाली जॉइंट पर हम इसे जोड देंगे देखें जोई मार्क लगाया है इसे हम हटा देंगे फिर यहां हमें हाफ डबल कुरेशिय बनानी है कर दोची होð। जदेysis पिते ली करती है ढूदी हो часто बनानी हम एक है मैं खकैन स्योद देखेंगेत よग कर देखेंज झाल तुर्ट्ना में प्यां वाली जोंकर लगाम करिये लीए युश। है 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 कि देखिए फेंट्स हाफ डबल कुरेश है हमें यह मार्क तक बनानी है उसके बाद हमें रिपीट भाई सोला चेन बनानी है इसे निकाल दीजे फिर हम यह चेन बनाते हैं एक दो तीर चार पांट छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा जहुदा तन्हों सब्सक्राइब इन चेनों को हमें यह जो हमने इधर मार्क लगाया है इसमें हमें इसे जोड देना है यहां पर फिर हमारी यहां से फिर हाफ डबल कुरीशे बनाई जाएगी देखिए लग बनाई जाएगी एगाया जाएगी देखिए आएगी नो देहां से लगएगी देखिए लगक पांट झाल झाल देखे फेंट से इकना बनाने के बाद अब हमें इसके उपर से सोलेस्ट हाफ डबल क्रेशिया बनानी है इसे हम कलाती है झाल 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 आब में ये मीटन से खेंगे सांट आफ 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 कि अब हम यहां से यहां तक वापस पूरा बुनके फिर आपको दिखाते हैं कि अब भी तेयार हो गई है अब हम इसको यहां से जोड़ देते हैं देखे फ्रेंट्स हमारा यह पर्स बनकर बेग बनकर तेयार हो गया है कितना अच्छा लग रहा है अगर आपको मेरा यह प्रियास यह मेरी कोशिश अगर आपको पसंद आई हो अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब जरूर करिए और अगर इसमें आपको कोई भी कमी लगी हो तो प्लीज कमेंट्स करके मुझे बताईए अगरूर अगर अगरूरू अगरूट अगरूरू